हेलो एवरीवन, मैं हूं नवीन और स्वागत करता हूं आपका ऑनलाइन पाठशाला presenting by EG success coaching. मैं आपको साइंस पढ़ा रहा हूं और साइंस में हमारी कुछ क्लासेस कंप्लीट हुई है। आज जो हम लेने वाले हैं वो है अंतराण्विक बल। अंतराण्विक बल मतलब इंटरमोलिकुलर फोर्सेस, जो दो टाइप के होते हैं, ससंजक बल कोहेसिव फोर्स और आसंजक बल एडेसिव फोर्स। बहुत अच्छे से इनके बारे में समझेंगे और समझेंगे क्या आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामों में इनसे संबंधित क्वेश्चंस। उससे पहले आप लोगों को जो भी चैनल पे जुड़े हुए हैं लोग हैं वो सभी हमारे जो क्लासेस के वीडियो आते हैं इन्हें शेयर भी करा करें, इन्हें लाइक भी करें और दूसरे लोगों को भी शेयर करें ताकि वो सब्सक्राइब कर पाएँ, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को पीडीएफ नोट्स चाहिए तो वो अवेलेबल हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई जो telegram की लिंक है उस पर क्लिक करके आप telegram पर ज्वाइन हो सकते हैं हमसे, जिसमें आपको क्विज और पीडीएफ, ठीक है, फ्री ऑफ पीडीएफ वहां पर मिलते रहेंगे और डेली क्लासेस के पीडीएफ भी वहां पर अवेलेबल हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले ससंजक बल, कोहेसिव फोर्स, ठीक है। ससंजक बल और आसंजक बल दोनों ही अंतराण्विक बल है, मतलब अणुओं के बीच लगने वाला बल है, ठीक है। जिसमें से जो ससंजक बल होता है वो एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगता है, ठीक है, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगता है, एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाला फोर्स, ठीक है। तो अगर एक ही पदार्थ के अणु आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, आपस में एक दूसरे की ओर आकर्षित हो रहे हैं, चिपक रहे हैं, तो ये फोर्स जो बल होता है वो होता है एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच लगने वाला कोहेसिव फोर्स, ससंजक बल। जब भिन्न पदार्थों के जब भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच, देखिए तो ससंजक बल हुआ, कोहेसिव फोर्स हुआ एक ही पदार्थ के अणुओं के बीच अप्लाई होने वाला, और आसंजक बल हुआ भिन्न पदार्थों के अणुओं के बीच लगने वाला। तो दो पॉइंट्स तो आपको यहाँ पर क्लियर रखने हैं, एक ही पदार्थ में ससंजक और भिन्न पदार्थों में लगने वाला क्या हो गया, आसंजक, ठीक है। अगर उदाहरण की बात करें, एग्जाम्पल की बात करें, तो जैसे पानी की बूंदें हैं हमारे पास, अगर पानी की बूंदें आपस में मिलती हैं, जैसे दो पानी की बूंदें मिलती हैं तो आपस में मिलकर एक बड़ी पानी की बूंद बन जाती है, क्योंकि पदार्थ एक ही है इनमें, तो इस प्रकार पानी की बूंदें जो आपस में मिलकर और बड़ी बूंद बना देती है, ये किसका उदाहरण है? एक ससंजक बल का उदाहरण है। पर अगर मैं बात करूं आसंजक बल, तो आसंजक बल का उदाहरण ये है कि यहाँ पर पानी तो है पर वो किसी और के साथ जुड़ा हुआ है, मतलब किसी प्लेट हो गया या एक थाली हो गई, उसके साथ में चिपका हुआ पानी का एक बूंद का जो बूंद है वो उसके साथ चिपकी हुई है किसी वस्तु के साथ, तो ये हो गया एक आसंजक बल का उदाहरण। इसका एक अच्छा सा एग्जाम्पल जो एग्जाम में पूछा जाता है वो है बोर्ड के ऊपर चौक से, जो चौक से लिखते हैं तो उसके जो डस्ट उसके ऊपर चिपक जाते हैं, जिसकी वजह से वो लिखावट होती है, या मैं मार्कर से इस बोर्ड पर लिख पा रहा हूँ, ठीक है, तो बोर्ड अलग पदार्थ है और मार्कर की इंक अलग पदार्थ है, या चौक से निकलने वाले कण अलग पदार्थ है और बोर्ड अलग पदार्थ है। तो चौक से बोर्ड पर किस कारण लिख पाते हैं? आसंजक बल के कारण, और वो किसका उदाहरण है? आसंजक। मैं मार्कर से लिख पा रहा हूं या आसंजक। जब एक ही पदार्थ के दो कण आपस में मिलकर बड़ा कण बना देते हैं तो ये किसके उदाहरण है? ससंजक। जैसे पानी की बूंद होगी या और भी पदार्थ की बूंदें हो गई, जैसे कोई तेल है तो ऑयल की बूंदें भी आपस में मिलकर एक पदार्थ बना देगी, या और भी जो भी उदाहरण ऐसे एग्जाम्पल आपके सामने आते हैं जिनमें एक ही पदार्थ के कण आपस में एक दूसरे से चिपक रहे हैं, तो वो क्या हो गया? ससंजक बल, ठीक है। अब देखते हैं इसके और क्या उदाहरण हो सकते हैं। तो देखिए, ससंजक बल, कोई ठोस पदार्थ है तो उसके सभी अणु आपस में एक दूसरे से चिपके हुए रहते हैं, ठीक है। ठोस पदार्थ के अणु आपस में एक दूसरे से चिपके हुए रहते हैं, तो उनके बीच में, क्योंकि ठोस इतना ठोस क्यों होता है, इतना मजबूत क्यों होता है, उसका कारण उनके बीच में लगने वाला ससंजक बल क्या होता है, मजबूत होता है। अगर द्रव और ठोस की बात करें हम, तो द्रव में ससंजक बल का मान इतना नहीं होता है जितना कि ठोस में होता है। ठोस के कण आपस में ज़्यादा मजबूती से चिपके हुए रहते हैं। तो आपको क्वेश्चन आ जाए कि ठोस और द्रव में से ससंजक बल किसका मजबूत है, तो ठोस का है, यह हमें समझ में आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा ससंजक बल का प्रयोग किया जाता है कोल्ड वेल्डिंग, जिसे शीत वेल्डिंग कहते हैं हम, कोल्ड वेल्डिंग या शीत वेल्डिंग, ठीक है। तो शीत वेल्डिंग क्या होती है, जब धातुओं की प्लेटों को मशीनों के द्वारा आपस में दबाया जाता है, हाई प्रेशर पर दबाया जाता है, तो उनके बीच में उनके बीच में कोई गैपिंग नहीं रहती है और खुद ही धातु के कण आपस में ससंजक बल के द्वारा जुड़ जाते हैं, ठीक है। इस तरीके के दो प्लेटों को या दो धातुओं को जोड़ने की जो प्रोसेस होती है उसे कोल्ड वेल्डिंग कहा जाता है। तो कोल्ड वेल्डिंग में किस बल का प्रयोग होता है, आपके क्वेश्चन आ जाए तो आप क्या टिक करोगे, ससंजक बल का। ठीक है, ये समझ में आ रहा है आपको। ठीक है, अब बात करते हैं आसंजक बल की। तो आसंजक बल का क्या क्या प्रयोग है, तो भिन्न भिन्न पदार्थों के बीच में लगने वाला बल है वह आसंजक बल हुआ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक बर्तन अगर पानी से भीगा हुआ है, ये एग्जाम्पल आ जाए तो क्या है, आसंजक बल है। इसके अलावा ब्लैक बोर्ड, चौक, मार्कर्स में लिख रहा हूँ, ये सब आसंजक बल के उदाहरण है। इसके अलावा पौधे के उत्तक जो होते हैं वो जल के कणों को आसंजक बल के द्वारा अपने पास में चिपका लेते हैं और पौधे के ऊपरी भाग तक पहुंचाते हैं, तो ये भी एक आसंजक बल का ही उदाहरण है। अब बात करते हैं आसंजक बल से फर्क क्या पड़ता है। देखिए, जिन चीजों का आसंजक बल मजबूत होता है वो किसी और अन्य चीज के साथ उतनी ही मजबूती से चिपकते हैं। आप लोगों ने नेल पॉलिश देखी होगी, देखो इमेज में आपको नेल पॉलिश दिख रही है। अगर नेल पॉलिश होती है तो नेल पॉलिश नेल से कितनी दिन तक चिपकी हुई रहेगी, कितने दिन तक लगी हुई रहेगी, ये डिपेंड करेगा उस नेल पॉलिश के आसंजक बल के ऊपर। ठीक है, एडेसिव फोर्स उसका कितना है। ठीक है, इसके अलावा मेहंदी को देखा होगा आपने, देखो इमेज में आपको मेहंदी भी दिख रही है। इस मेहंदी में कितने दिन तक आपने देखा होगा कभी-कभी मेहंदी एक दिन में ही डाउन होने लगती है और कभी-कभी पाँच छह दिन तक मेहंदी अच्छी लगी हुई रहती है। तो ये डिपेंड किस पे करेगा, ये करेगा मेहंदी के आसंजक बल पर। मतलब आसंजक बल उसका कितना मजबूत है उतने दिन तक मेहंदी बनी हुई रहेगी। ओके, चलिए आगे समझते हैं ठोस द्रव युग्म पर आसंजक बल का कैसे प्रभाव पड़ता है। ठोस मतलब हमारे पास कोई ठोस है, जैसे हम कांच ले लेते हैं, ये हमारे पास कोई कांच है और उसके ऊपर कोई द्रव है मतलब पानी, पानी की बूंदें यहाँ पर इसके ऊपर हमने डाली। ठीक है, तो पानी की बूंदें जब इस कांच के ऊपर डाली जाएगी तो ठोस द्रव युग्म बन गया, मतलब इन दोनों का एक युग्म बन गया यहाँ पर। तो ये कोई भी द्रव उस ठोस के ऊपर चिपकेगा या नहीं चिपकेगा ये डिपेंड करता है इन्हीं बल के ऊपर। तो हमें इन दोनों के बीच में कौन सा बल लगेगा, क्योंकि पानी अलग पदार्थ और कांच अलग पदार्थ है, तो इनके बीच में जो बल लगेगा वो है हमारा आसंजक बल। ठीक है, कौन सा बल लगेगा इनके बीच में, आसंजक बल। वह आसंजक बल का मान यदि इस पानी के ससंजक बल से, पानी के अणुओं के बीच में ससंजक बल होगा उससे अधिक है, तो पानी के कण के बीच में ससंजक बल कमजोर है, मतलब आसंजक बल इनके बीच में मजबूत है और पानी के कणों का ससंजक बल कमजोर है, तो वो आसानी से अपने पार्ट में टूटती जाएगी और किस पर चिपक जाएगी, कांच पर। तो जब प-, दोनों पदार्थ का बीच का आसंजक बल द्रव के ससंजक बल से मजबूत हो, ज्यादा हो, तो हमेशा वो द्रव जो है वो कांच पर या उस पदार्थ पर या उस ठोस पर हमेशा चिपकेगा, मतलब वो इसे भिगो देगा, जिसे हम बोलते हैं ना भिगोना, भिगो देगा या गीला कर देगा, उसे गीला कर देगा, भिगो देगा, उस पर चिपक जाएगा। पर अगर उल्टी कंडीशन लूं कि आसंजक बल का मान कम है किससे, ससंजक बल से, ठीक है, किसके ससंजक बल से, द्रव के। आसंजक बल का मान, आसंजक बल का मान जो दो पदार्थ के बीच में लग रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर अपन लेते हैं वापस से एक कांच और इधर लेते हैं हम आ, पारा, मरकरी, ठीक है। तो पारा जो है उसकी बूंदें हमने कांच के ऊपर डाली, तो कांच और पारा दो अलग अलग पदार्थ है और उनके बीच में लगने वाला आसंजक बल का मान यदि पारे के कण के ससंजक बल से कम है तो ये ससंजक बल मजबूत हुआ, इसलिए पारे के अणु एक दूसरे को नहीं छोड़ेंगे और ये कभी कांच पर नहीं चिपकेगा, मतलब ये कांच को नहीं भिगोएगा या कांच के ऊपर नहीं चिपकेगा। ये आपको बखूबी समझ में आया होगा, ये ध्यान से आप देख लीजिए एक बार, ठीक है। इसके अलावा देखिए ये आपको थोड़ा सा समझ में आ गया होगा। इसके बाद थोड़ा सा मैटर और है जो देखते हैं किस तरीके से पानी और एक कोई तेल है, तो पानी की जो बूंदें होती हैं और एक है हमारे पास ऑयल की बूंदें, ठीक है। तो इनके बीच में लगने वाला जो ससंजक बल होता है, पानी की बूंद के बीच में लगने वाला जो ससंजक बल होता है, देखिए यहां पर पानी जल लिया हमने और इधर तेल की बूंदें लिए, तो अगर पानी और तेल को हम मिश्र करें तो इनमें आसंजक और ससंजक बल कैसे काम करता है, कोहेसिव और एडेसिव फोर्स कैसे काम करते हैं। पानी और तेल की बूंदों के बीच में आसंजक बल लगेगा, ये तो बखूबी आपको समझ में आ गया क्योंकि भिन्न भिन्न पदार्थ हैं। तो पानी और तेल के बीच में लगने वाला आसंजक बल हमेशा जो पानी के अणुओं के बीच लगने वाला, पानी के अणुओं के बीच लगने वाला जो बल होता है, ससंजक बल होता है, उससे हमेशा कम होता है, ठीक है। पानी के अणुओं के बीच लगने वाले ससंजक बल से हमेशा कम होता है और तेल के अणुओं के बीच लगने वाले ससंजक बल से हमेशा अधिक होता है। कौन सा बल? आसंजक बल। तो इससे क्या इफेक्ट आएगा, देखिए इससे ये इफेक्ट आएगा कि क्योंकि ये मजबूत है, इस कंडीशन में अगर पानी और मैं इन दोनों के बीच की फोर्स की बात करूं तो पानी का फोर्स मजबूत है, पानी के अणुओं के बीच फोर्स मजबूत है। तो अगर हमने ऑयल में, यदि हमने ऑयल में मतलब तेल में तेल में हमने एक पानी की बूंद डाली तो पानी की बूंद क्या होगी, आपस में ही सिकुड़ जाएगी और आपस में एक बूंद बन जाएगी। ठीक है, आपस में सिकुड़ कर एक बूंद के रूप में बनी रहेगी। कौन सी बूंद? पानी की बूंद। क्यों बनी रहेगी? क्योंकि पानी का, इन दोनों के बीच का आसंजक बल से पानी का ससंजक बल मजबूत है। पर अगर इसकी उल्टी कंडीशन ले हम और पानी के किसी बर्तन में, इसमें पानी भरा हुआ है और ऑयल की बूंद डालें, ऊपर से हमने ऑयल की मतलब तेल की कोई बूंद डाली है यहाँ पर, ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, देखिए तेल का ससंजक बल मतलब इसके अणुओं के बीच जो बल है वो कमजोर है, किससे? आसंजक बल से, इन दोनों के बीच के आसंजक बल से। तो तेल की बूंद डालते ही पानी के अंदर वो फैल जाएगी, टुकड़ों के रूप में टूट जाएगी, ये एक बूंद नहीं रहेगी और बहुत सारी छोटी छोटी बूंदें बन जाएगी। यही कारण है पानी में तेल और तेल में पानी मिलाने पर फर्क क्यों आता है। फिर से समझ लीजिए, इन दोनों के बीच में आसंजक बल जो रहेगा वो पानी के ससंजक बल से तो कमजोर रहेगा, पर तेल के ससंजक बल से मजबूत रहेगा। इसीलिए पानी की बूंद तेल में एक बूंद बनकर मजबूत बन जाती है, सिकुड़ जाती है। पर अगर पानी के बर्तन में तेल को डालें तो वो धीरे धीरे टुकड़ों के रूप में टूटने लगती है। आई होप आपको आज की क्लास समझ में आई होगी। जो हमारा ससंजक और आसंजक बल है, नेल पॉलिश क्यों बनी रहती है, मेहंदी कितने दिन तक टिकेगी, इन सभी क्वेश्चनों के आंसर आई होप आपको मिल गए होंगे। उम्मीद करता हूं आपको इस क्लास समझ में आई होगी। आई हो तो कमेंट सेक्शन में बताएं, लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। जय भारत, जय हिंद।